सो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS Anime Hindi. भाई जैसा कि तुमने थंबनेल और टाइटल देखा है, आज हम बात करने वाले हैं Big 3 के बारे में। क्या इन्हें आपस में compare करना सही है? अब भाई बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें Big 3 के बारे में नहीं पता कि आखिर ये Big 3 क्या होता है, और बहुत सारे लोग कम्युनिटी में ऐसे भी हैं जिन्होंने अलग-अलग Big 3 बना के रखा है। तो जिसे नहीं पता वो जान लो Big 3 कौन-कौन से हैं। Big 3 में आते हैं One Piece, Naruto and Bleach. अब इन्हें ये नाम किस लिए पड़ा है ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसके एक रीजंस नहीं है, बहुत सारे रीजंस हैं। तो आओ पहले उन पे बात करते हैं। अब देखो ईयर 2000 से लेके जितने भी मांगास आए उन सब में फैंस ने एक बात नोटिस किया, शोनन जंप के जितने भी फ्रंट पेजेस होते थे या फिर कवर पेजेस होते थे या फिर पोस्टर्स ही क्यों ना हो, इन सब जगहों पे इन तीनों का ही दबदबा होता था और आज भी हमें देखने को मिलता है। अब मत बोलना कि भाई ड्रैगन बॉल क्यों नहीं है, because dragon ball nineties के जमाने की है और यहाँ हम बात कर रहे हैं ट्वेंटीज की। हाँ तो हम जरा दोबारा से टॉपिक पे आते हैं। चलो मैं 2000 से लेके 2022 तक की ही बात करता हूँ। तुम सब जरा खुद से ही सवाल पूछो, जब भी तुम्हारे दिमाग में शोनन सीरीज की बात आती है तुम जरा गौर करना, इन तीनों में से कोई एक ना एक शोनन सीरीज जरूर तुम्हारे दिमाग में आएगी जिसके तुम डाई हार्ट वाले फैन होगे। हो सकता है वो One Piece हो, हो सकता है वो Naruto हो और हो सकता है वो Bleach हो। अब हाँ मुझे मालूम है कुछ लोग अभी मुंह उठा के आ सकते हैं कि भाई यहाँ पर अटैक ऑन टाइटन क्यों नहीं है, because Attack on Titan shonen नहीं है, भले ही उसको इन प्रिंट शोनन मैगजीन ही करती है, बट शोनन ने इसे पब्लिश करने से मना कर रखा है क्योंकि ये 18 प्लस है और जो शोनन सीरीज होते हैं वो 18 साल से नीचे के लिए होते हैं। हाँ तो जैसे कि मैं कह रहा था Big 3 आखिर Big 3 क्यों है, चलो मैं तुम्हें एक और एग्जांपल के साथ बताता हूं। इमेजिन करो ये तीनों सीरीज इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट नहीं करते। भाई यार 2000 के बाद ना इन तीनों ने ऐसा दबदबा बनाया ना, मतलब इनके बिना हम शोनन जंप को इमेजिन ही नहीं कर सकते। और एक चीज, इन तीनों ने ईयर 2000 से लेके आज तक शोनन जंप को अपने कंधे में उठा के रखा है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि और कोई बढ़िया सीरीज आती ही नहीं थी, भाई आती थी और आज भी बहुत बढ़िया बढ़िया सीरीज आती है, जैसे Gintama, Hunter x Hunter, Full Metal Alchemist Brotherhood और ऐसे ही बहुत सारे सीरीज। वहीं अगर हम आज के टाइम की बात करें तो Demon Slayer, My Hero Academia, Jujutsu Kaisen जैसी सीरीज आती है। बट मैं एक चीज कहना चाहूंगा, मुझे ये नजर नहीं आता है कि आज के टाइम पे भी इन तीनों के अलावा और कोई सीरीज है जो शोनन जंप को अकेले दम पे चला सके। हाँ हो सकता है फ्यूचर में शायद कोई सीरीज आए, बट फिलहाल इन तीनों के अलावा शोनन जंप को इमेजिन कर पाना भी बहुत ज्यादा मुश्किल है। तुम्हें एक और बात मालूम है, शोनन जंप का 50 टू 60% कमाई आज के टाइम पे अकेले one piece करके देती है। साथ ही साथ चलो मैं तुमको एक और जलवा दिखाता हूं इनका। एक साल पहले Bleach की वन शॉट मांगा टीटे कुबो ने बिना किसी प्रमोशन किए बस ट्विटर पे पोस्ट किया, लिख दिया कि वन शॉट मांगा आ रही है और डाल दिया। भाई मुझे बताने की जरूरत नहीं है उस मांगा ने क्या कर दिया, भाई बवाल आ गया था। ऐसे ही इन तीनों ने अपना दबदबा साबित किया है। अब भाई शायद मुझे लगता है कि तुमको मालूम पड़ गया होगा कि इन्हें Big 3 क्यों कहा जाता है। तो चलो अब बात करते हैं कि आखिर ये तीनों सीरीज को आपस में compare करना सही है या गलत। मेरे हिसाब से इन तीनों सीरीज को आपस में compare करना भाई बहुत ही ज्यादा गलत है, भाई पाप है पाप। Because ये तीनों भले ही सोनन मांगा है बट ये तीनों एक दूसरे से बहुत ज्यादा अलग हैं। तीनों का वर्ल्ड अलग अलग है, तीनों का कैरेक्टर डिजाइन अलग अलग है, तीनों का कैरेक्टर राइटिंग भी अलग है, यहाँ तक कि तीनों का पावर सिस्टम भी अलग है और तुमको मालूम तीनों की स्टोरी तक अलग है। पर फिर भी तुम सबको इन तीनों को आपस में compare करके झगड़ना है। भाई तुम मुझे एक बात बताओ, क्रिकेट और फुटबॉल दोनों ही स्पोर्ट है, बट क्या इन दोनों का आपस में compare हो सकता है? नहीं हो सकता। भले ही इंडिया में क्रिकेट ज्यादा फेमस है बट हमें पता है कि फुटबॉल भी कितना ज्यादा फेमस है। वैसे ही बाकी सारे स्पोर्ट्स भी अलग-अलग कंट्रीज में बहुत ज्यादा फेमस हैं और उसी तरह से इन तीनों सीरीज का भी आपस में compare नहीं हो सकता। अब देखो भाई ये सारे लफड़े क्यों होते हैं? उनके टॉक्सिक फैंस की वजह से। इन टाइप के फैंस कम्युनिटी में कुछ ज्यादा ही पाए जाते हैं। और जानते हो इसमें सिर्फ टॉक्सिक फैंस को गाली देना गलत है, because ये सिर्फ इस कम्युनिटी को टॉक्सिक 20% ही कर पाते हैं, बाकी का 80% कौन करता मालूम? ये यूट्यूब चैनल वाले और वेबसाइट वाले। ये साले होते ही हैं व्यूज के भूखे, इनका चैनल ही वर्सेस बैटल करवा के चलता है। दो अलग-अलग सीरीज को आपस में लड़ाना है, भिड़ाना है और फिर कमेंट बॉक्स में बोलता है। अब तुम्हें क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताओ कौन जीतेगा और इनका क्या जाता है। भाई फैंस आते हैं आपस में जो है कमेंट में एक दूसरे को गालियां देके लड़ते रहते हैं और इनका धंधा चलता रहता है। व्यूज दबा के आएंगे, भाड़ में जाओ तुम सब, इन लोग को फर्क नहीं पड़ता कम्युनिटी कुछ भी हो जाए, भाई इन लोग को सिर्फ व्यूज से मतलब होता है। अब हाँ, जब मैं इस वीडियो का स्क्रिप्ट लिख रहा था तो मेरे दोस्त ने मुझे ये लाके दिया, जिस पर मैं क्या बोलूं, घर पे ही सांप बैठा हुआ है। अब हाँ, उसने भी इस वीडियो को व्यूज के चक्कर में ही बनाई थी और वो बहुत टाइम पुराना वीडियो है, ये बात मुझे मालूम है। साथ ही साथ इसने व्यूज के चक्कर में बहुत सारे कांड किए हैं, बट इस वाले कांड की अगर मैं बात करने जाऊं तो भाई ये पाप है। उसके फैंस लोग ये सुनो, अगर तुम इस वाले वीडियो के इस क्लिप को ट्रिम करके उसको जाके भेजने का सोच रहे हो तो भाई इससे अच्छा ना पूरा वीडियो ही भेज देना, लिंक जो है तुमको मिल जाएगा। भाई ये compare करना सरासर गलत है और यही वो सबसे बड़ा रीजन होता है जिस वजह से जो फैंस लोग होते हैं ना, वो टॉक्सिक बन जाते हैं। अगर कोई अच्छा बंदा भी रहेगा ना, वो इनके चक्कर में यार टॉक्सिक हो जाता है। अब हम जरा दोबारा से बिग थ्री पे आते हैं, बिकॉज हमारे one piece कम्युनिटी में ही कुछ लोग ऐसे हैं जो बिग थ्री को लेके आपस में कंपेयर करते रहते हैं। सबसे बड़ा एग्जाम्पल सर्वेश सेंसेई। भाई मैं इसके बारे में क्या ही बोलूं, इसने बिग थ्री को आपस में कंपेयर किया है, वो भी किस बेसिस पे? एनिमे के बेसिस पे। जब इन तीनों सीरीज को बिग थ्री टाइटल फैंस ने इसके मांगा के बेसिस पे दिया है, तो साला एनिमे का कंपेयर कहां से आया? ये किस बात का चल रहा है, मुझे ये बात बताओ। प्लस जब तुम लोग इन तीनों की मांगा रीड करोगे ना, तुम्हें एक बात मालूम पड़ेगा, भाई ये तीनों ना एक दूसरे से बहुत ही ज्यादा अलग हैं। इन तीनों का आपस में कंपेयर हो ही नहीं सकता। इन तीनों की हर एक चीज एक दूसरे से अलग है। पर तुम्हें क्या करना है, इससे कोई मतलब नहीं बनता ये तीनों कितना ही अलग हो। इन चीजों को एंजॉय करने के बजाय आपस में कंपेयर करके फाइट करना है, बस यही तो जिंदगी रह गई है। प्लस तुम्हें मालूम है, जब मैंने इसका वीडियो देखा, हाँ भले ये कैंसर था पर मैंने कैंसर को भी झेल लिया, बिकॉज कोरोना का टाइम चल रहा है तो झेल लेंगे। भले ही कोई और यूट्यूबर पकड़ नहीं पाएगा, भले ही कोई और फैन पकड़ नहीं पाएगा, पर मैंने एक बात पकड़ लिया। जिस वक्त इसने बिग थ्री को कंपेयर किया था ना, इसने ब्लीच नहीं देखा था और ना ही ब्लीच की मांगा तक रीड की थी। इसने जहां जहां मतलब कचरा किया है ना भाई, मालूम पड़ जाता है। भाई मैं अगर इन सब के बारे में और बात करने लगा ना, मैं पूरा पागल हो जाऊंगा। ऐसे ही मेरे गांव वाले मुझे आधा पागल समझते हैं, अब मुझे पूरा पागल नहीं होना है। साथ ही साथ अगर तुम इस वीडियो को अभी ये वाला वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब करने वाले हो तो एक बात सुन लो, मैं यहाँ पर one piece रिलेटेड बातें करता हूं, तो इस वजह से अगर तुम एक one piece फैन हो तभी इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वरना भूल के भी इस चैनल को सब्सक्राइब मत करना। साथ ही साथ लास्ट में मैं बस यही बोलना चाहता हूं, ये तीनों one of the best series है, तुम किसी को भी देखो, इन तीनों को देख करके एंजॉय जरूर करो, आपस में कंपेयर करने के बजाय। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。